Hello friends, welcome back to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। अरे यार, तुम तो पहले बहुत पतली हुआ करती थी, डिलीवरी के बाद तुम्हें क्या हुआ, एकदम से तुम्हारा वेट बढ़ गया, तुम तो बहुत गोलू मोलू हो गई हो और तुम्हें देखकर बिल्कुल लगता ही नहीं है कि तुम वो हो। तो ये सारी बातें अगर आपको सुनने को मिल रही हैं आपकी डिलीवरी के बाद, तो फ्रेंड्स ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है कि डिलीवरी होने के बाद हमारा वेट बढ़ जाता है और प्रेगनेंसी टाइम पे भी वेट गेन होता ही है, तो आपको इतना ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। कुछ आसान सी चीज़ें करके आप अपने वेट को जो है कम कर सकते हैं। तो आज की ये वीडियो जो है मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कि आप किस तरीके से अपना बढ़ा हुआ वज़न कम कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली चीज़ कि आपको रेगुलरली वॉक करना है। देखिए, अगर आपके डॉक्टर ने आपको बोल दिया है कि आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, तो आप रोज़ डेली सुबह शाम 15-15 मिनट की आपको वॉक करनी है और ऐसी चीज़ें करनी है। कोई एक्सरसाइज अगर आप कर रहे हैं तो ऐसे करें जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो और धीरे-धीरे वो टाइम आपको बढ़ाना है। नेक्स्ट आता है योगा। देखिए, हल्की फुल्की एक्सरसाइज के साथ आप योगा भी कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे आपके रिजल्ट्स जल्दी अच्छे आएंगे, यानी कि आपका वेट जल्दी कम होगा। पर आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना है कोई भी नई चीज़ करने से पहले, और ऐसी कोई चीज़ मत कीजिएगा जिससे कि आपके पेट पर ज़ोर पड़े। नेक्स्ट आता है देखिए डाइट। डिलीवरी के समय तो लेडीज़ बहुत अच्छा खाना खाती हैं जिनसे उनका वज़न बढ़ जाता है और जो कि उस समय ज़रूरी भी होता है, पर डिलीवरी के बाद भी लेडीज़ को अपने खाने पीने पर ध्यान देना चाहिए। आपको ऐसी डाइट लेनी है जो कि बैलेंस्ड हो, और हाँ, ऐसा नहीं करना है कि वेट कम करने के लिए आप अपना ब्रेकफास्ट स्किप कर दें, ये बहुत ही गलत चीज़ है। आपको अपना ब्रेकफास्ट ज़रूर करना है और साथ ही साथ ये कोशिश कीजिए कि आप छोटी-छोटी मील्स लीजिए। एकदम से बहुत ज़्यादा खाने के बजाय अगर आप छोटे-छोटे मील्स लोगे या हर 2 से 3 घंटों में कुछ खाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट है कि आपको पानी अच्छे से पीना है। देखिए, डिलीवरी के बाद वेट कम करने के लिए आपको हाइड्रेटेड रहना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए आपको एक दिन में कम से कम 10 से 12 ग्लास पानी ज़रूर पीना है। अगला आता है देखिए एब्डोमिनल बेल्ट, यानी पेट पर बांधने वाली बेल्ट। अगर आप चाहते हैं कि डिलीवरी के बाद आपका पेट जो लटकने वाली प्रॉब्लम होती है वो आपको ना हो, तो आपको पेट पर बांधने वाली बेल्ट यूज़ करनी चाहिए। पर हाँ, अगर आपकी डिलीवरी को 3 महीने हो चुके हैं तो उसके बाद उस बेल्ट का कोई फ़ायदा नहीं है। आप 3 महीने होने से पहले यानी कि डिलीवरी होने के 15-20 दिन बाद से आप स्टार्ट कर सकते हो उसको बांधना, और अपने डिलीवरी के 3 महीने तक आप उसको पहनेंगे तो आपको जो पेट लटकने वाली प्रॉब्लम है वो नहीं होगी। एक और चीज़ जो ज़रूरी है वो है अच्छी नींद। देखिए, डिलीवरी के बाद वज़न अगर आप कम करना चाहते हैं तो आप जितना हो सके स्ट्रेस से दूर रहें, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेनी है।
और कम से कम आठ घंटे की नींद ज़रूर लें। इसके अलावा आपको करानी है ब्रेस्ट फीडिंग। देखिए, ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। कुछ लोगों को लगता है कि ब्रेस्ट फीडिंग कराने से या बच्चे को अगर आप दूध पिलाएंगे तो इससे आपका वेट बढ़ता है, पर ऐसा नहीं है। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं अपने बच्चे को तो इससे भी आपका वेट कम होने में जो है मदद मिलेगी। और एक और चीज़ ध्यान में रखें कि इस टाइम पर आप अल्कोहल ना लें। फ्रेंड्स, कुछ लेडीज़ जो है डिलीवरी के बाद वेट कम करने के लिए बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करने लग जाती हैं और किसी तरह की दवाइयाँ लेने लग जाती हैं। तो आपको इस टाइम पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, थोड़ा टाइम लगेगा पर धीरे धीरे वो चीज़ें होने दीजिए, क्योंकि एकदम से अगर आप खाना पीना छोड़ देंगे या दवाइयाँ लेने शुरू कर देंगे तो ये आपके लिए भी सही नहीं है और आपके बच्चे के लिए भी सही नहीं है। अब बात करते हैं कुछ टिप्स की कि अगर आप अपनी डाइट में ऐसी कौन सी चीज़ें इंक्लूड करेंगे तो इससे आपका वेट जल्दी कम होगा। अब वो जानते हैं। सबसे पहली चीज़, डिलीवरी के बाद वेट कम करने के लिए आप गुनगुने पानी में नींबू और शहद मिलाकर जो है सुबह खाली पेट लीजिए, इससे भी वेट कम करने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट कि अपनी डाइट में आपको सेब यानी एप्पल को इंक्लूड करना है, ये भी आपके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स की डिलीवरी के बाद आप जितना हो सके गुनगुना पानी पीजिए, आप ग्रीन टी भी पी सकते हैं। दालचीनी और लौंग को उबाल कर पानी को ठंडा करके, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, पानी गुनगुना हो जाए तब आप पीजिए, ये भी अच्छा रहेगा। और मेथी को पानी में उबालकर गुनगुना पानी पीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये सब चीज़ें करेंगे और एक्सरसाइज भी करेंगे तो तीन चार महीनों में आपका वज़न ज़रूर कम होगा। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपके लिए वीडियो जो है हेल्पफुल रहा होगा। आगे भी हम ऐसी ही वीडियोस Mother Care और baby care पे लाते रहेंगे। Thank you.